अगर मेरे सेपाटी साथियों, मैं आज आपके सामने बारत की एक मात्र फ्रोजी महिला जिनको कैलेंडरी अवार्ड मिला है, उनका नाम है मदुमिता मिताली जी, उनके बारे में मैं एक कवीता प्रस्चुत करना चाहता हूँ, इसते पहरे मैं आपको ये बताना चाहता बारती अदूता वास्त में, अपनी पोश्टिंग के दोराएं, आतम की हमले में, उन्होंने अपनी जान की परवाना किये बगेर, 17 लोगों की जान बचाई थी, इस साहसिक काम के लिए उनको कैलेंडरी अवार्ड दिया गया, मैंने उनसे तीन बाक्ते सीथी हैं, मैंने उनसे यह भी सीखा है, कि अपने लिए को सब जीते हैं, पर जो दूसरों के लिए और देश के लिए जिये, वही असली जिन्दगी है, अब मैं आपके सामने बारत की, अब मैं आपके सामने एक कविता प्रसुत करना, करने जा रहा हूं, इसमें जो भी तुटिया हो, कृपिया चामा करें, यह महज एक पदक नहीं है, यह वीरों का गहना है, नाज आप परमधूमता जो आपने इसको पहना है, काबूल आतम की अबले में सत्रा जान बचाई थी, साथ समुंदर पार पजा के भारत मा की लाज बचाई थी, सिखलाया तुमने हम को, जुल नहीं अब सहना है, यह महज एक पदक नहीं है, यह वीरों का गहना है, मा तो गर्ष से फूली है, पिता की छाती चोड़ी है, देश को आई ये फक्र बहुत, बेटी जो है खरा सोना, भाईगर से इखलाता, भाईगर से इखलाता, फाजी मेरी बहना है, यह महज एक पदक नहीं है, यह वीरों का गहना है, धन्यवाद.